Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे Small Stocks की। छोटे stocks हो या बड़े stocks या mid cap stocks, लेकिन बड़ी लर्निंग्स के बारे में बात करेंगे यहाँ, बिग लर्निंग्स, और बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा और एग्जाम्पल्स देंगे, साथ में प्राइस एक्शन को देखेंगे, चार्ट्स के माध्यम से सीखेंगे। और बड़ा टाइम फ्रेम मतलब बड़ा पेशेंस, बड़ा पेशेंस मतलब बड़ा रैली आपको देखने को मिलता है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। देखिए प्राइस एक्शन की बहुत बेहतरीन सीरीज आपके लिए रेडी है। इस सीरीज को देखने के लिए आपको पैसा नहीं बल्कि टाइम की जरूरत है। टाइम जरूर लगाएं। यहाँ पे बहुत छोटी-छोटी चीज़ें इतनी डिटेल में आपको समझाई गई है और एग्जाम्पल्स के साथ, और रेगुलर वीडियो में आपको बहुत अच्छे से एग्जाम्पल्स बताए जाते हैं और किस तरीके से आप मोमेंटम के बारे में बात कर सकते हो, किस तरीके से प्रोबेबिलिटी को समझ सकते हो, और किस तरीके से मैं आपको यही कहूँगा कि लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी की तरफ आप अपना ध्यान और पैसा लगा सकते हो। तो चलिए आज दो stocks हमारे पास आएंगे। एक तो है जय भारत मारुति, आज की डेट में आपने बड़ी रैली देखी होगी, 319 तक प्राइस पहुंच चुका है। और एक है जेबीएम ऑटो, जो कि बहुत बेहतरीन रैली करते करते 1300 के लेवल को पार कर गया। ये 15,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। जय भारत मारुति स्मॉल कैप का 1300 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। अब ये दो स्टॉक में खास क्या चीज़ है जो आप यहाँ पे सीखोगे और समझोगे, तो स्टार्ट करते हैं हम जेबीएम ऑटो से। आप सबसे पहले जेबीएम ऑटो को आप देखो, आपको बहुत कुछ ये सिखा रहा है। जैसा हम बार बार कहते हैं ना, फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट, ये अकेला स्टॉक आपको इतनी चीजें बताएगा तो आप कहोगे हो वाह मजा आ गया। तो सबसे पहले ये मंथली चार्ट है जेबीएम ऑटो का, और ध्यान देना इस चीज को। और सबसे पहले आप इस इंपल्स को देखिए, ये इंपल्स आपने देखी, उसके बाद ये तो ठीक है हमारे लिए, ये इंपल्स तो बिल्कुल बेस है, आधार है मंथली पे। लेकिन जब इस तरीके की करेक्शन आपको देखने को मिलती है इंपल्स के बाद, बड़े वॉल्यूम के बाद और लो वॉल्यूम की करेक्शन देखने को मिलती है, तो हमेशा अलर्ट हो जाए। जैसे ही आप अलर्ट हो गए, अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगी। ऐसा नहीं कि वो चली जाएगी, अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगी। जब ये इतनी जबरदस्त रैली किसी ने की है तो ऐसा नहीं कि वो थोड़े से मूव के लिए की है, वो बड़ा मूव अभी पेंडिंग है। अब जब ये यहाँ पे चीज़ें रिजॉल्व हो रही होंगी तो देखिए फिर से आप कहोगे वाह क्या रैली है। अब आप इसके प्राइस लेवल को अगर देखते हो, यहाँ पे, यहाँ पे क्या प्राइस लेवल था, 450 के आसपास, 480 के आसपास, और आज स्टॉक कहाँ पे 1300 1400 के आसपास। आप कहोगे यार ये तो बहुत ही जबरदस्त रैली आपको देखने को मिली। परसेंटेज वाइज अगर आप देखोगे तो आपको ये रैली, मैं अगर कहूँगा कि यहाँ पे आपने 500 के लेवल पे भी पकड़ी तो आप कहोगे यार ये तो 150% की रैली होगी। लेकिन छोटे टाइम फ्रेम पे आते हैं, मैं इससे छोटे टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा आपको वीकली पे। हमेशा ध्यान रखें, बड़ा टाइम फ्रेम मंथली पे अगर इंपल्स करेक्शन का फॉर्मेशन आप देख रहे हो, वीकली डेली आपके लिए छोटे टाइम फ्रेम हो जाते हैं। अब इस चीज़ को देखना और समझने की कोशिश करना, आपको बहुत चीज़ें सिखाएगा ये। आप ये क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे किस तरीके से ये करेक्शन बनती है, बिल्कुल बेस बनता है और बेस के बाद हमारे लिए इंपॉर्टेंट एरिया जोन जो है वो ये हो जाता है। ऑल्दो।
चीजें आपको यहीं से समझ में आ रही है, लेकिन ये हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग जोन बन जाता है। देखिए अब, अब मैं आपको सामने रखूंगा ये चार्ट, आप रिलेट करना। मैं ये स्टॉक का वीडियो आपको इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आप समझ पाओ मोमेंटम बॉक्स को। आप मोमेंटम बॉक्स को जैसे ही समझोगे आपको ये चार्ट, ये स्टॉक, ये 500 का लेवल है। अब आप कहोगे यार इस टाइम पे क्या हम इस स्टॉक को पकड़ सकते थे, तो आप ये देखिए, ये स्टॉक देख रहे हो, ये जेबीएम का स्टॉक है पुराना वाला। ये देखिए प्राइस 502 का प्राइस। अब आप समझ गए होंगे कि हाँ इस टाइम पे हम स्टॉक को समझ सकते थे और हमारा रिस्क कितना था। देख रहे हो, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा तो ये ज़्यादा पुराना वीडियो नहीं है, 3-4 महीने पहले का वीडियो है, तो मैं आपको कहूँगा इसको देखें। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा और ऊपर आई बटन पे जाके भी आप देख सकते हो जेबीएम का ये स्टॉक देख रहे हो, यही तो पार्ट है। अब यहाँ पे रिस्क कितना है, चलिए रिस्क को देखते हैं। मान लो आपने 502 के आसपास इसको बाइंग करी, 550 के लेवल पे यहाँ पे कहीं पे भी बाइंग करी, आपके पास स्टॉप लॉस है। आप देखिए ये जैसे मार्च के टाइम पे आपके पास आया था तो आप देख सकते हो स्टॉप लॉस। तो आपको यार ये तो लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी है। तो चलिए आगे समझते हैं। अब एक और एग्जांपल लेंगे, ये वीकली चार्ट है और वीकली पे ये सिचुएशन कभी भी, ये किसी भी टाइम फ्रेम पे ये सिचुएशन आपको देखने को मिलती है करेक्शन के बाद, तो समझ लेना बहुत बढ़िया पॉजिटिविटी और लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी है। प्लान हमेशा उसी तरीके से करके चलना है कि लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी है। अब अगला एग्जाम्पल देखिए, अगला एग्जाम्पल आपके पास है जेबीएम ऑटो के बाद जय भारत मारुति। जय भारत मारुति को देखेंगे, मंथली चार्ट है, बिल्कुल करेक्शन में वॉल्यूम गायब है और अभी इसमें दो चीज़ें सीखेंगे। देखिए अब मैं डेली चार्ट पर, वीकली चार्ट पर आपको लेके आऊंगा। देखिए वीकली चार्ट पर लेके आऊंगा, इंडिकेटर्स हमने कोई खास नहीं है, यही चीज़ें हैं, मूविंग एवरेजेस आपके सामने है। अब आप ये देखिए, देख रहे हो इस पार्ट को, इसी चीज़ की तो हम बात कर रहे थे अभी थोड़ी देर पहले, इसी मोमेंटम बॉक्स की तो बात कर रहे थे, देख रहे हो। और ये R S I, M A C D और बिल्कुल प्राइस को देखिए 180 का प्राइस, और आप देख सकते हो क्लियरली आज कहाँ ये गया, आज कहाँ ये गया वो देखिए 319 तक ये चला गया धीरे धीरे। अब इंपॉर्टेंट बात समझते हैं जो मैं बहुत इंपॉर्टेंट, देखिए पिछली बार हमने जब, अ, जेबीएम ऑटो को देखा अभी, तो वहां पे अगर आप देखोगे तो प्राइस जो है वो पहले यहां से रैली कर गया, पहले फर्स्ट डायरेक्शन में। ये भी तो मोमेंटम बॉक्स है और हमारा डीप स्टॉप लॉस जो है वो यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। लेकिन इस बार क्या हुआ, ये इस टाइम पे रैली नहीं किया बल्कि इसको थोड़ा और नीचे आया बिल्कुल लो वॉल्यूम के साथ। अब देख रहे हो क्लियरली, तो अब इसने क्या बनाया, 200 SMA पे और स्ट्रॉन्ग बेस। तो ये समझ लेना 200 SMA में कभी भी बेस बन रहा है स्ट्रॉन्ग वाला, तो इसकी स्ट्रेंथ उससे भी खतरनाक होती है। देखिए ये और मजबूती और ज्यादा कंफर्म्ड वाली स्ट्रेंथ, फिर से इसने वही चीज वही सिचुएशन आपको दिखाई यहाँ पे। तो अगर आपने पिछली बार मौका नहीं मिला, स्टॉप लॉस तो हिट हुआ नहीं डीप वाला, लेकिन अगर स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट भी हो गया, अगर आपने इमीडिएट वाला स्टॉप लॉस लगा रखा है तो फिर मौका मिला देखिए, और फिर देखिए पूरा ये स्टॉप लॉस भी आपका फायदा, और उसके बाद देखिए तो अपॉर्चुनिटी बरकरार। और आप देख सकते हो, इसीलिए मैंने आपको कहा कि दो चीजें, और यही चीजें कई बार हमारे 200 SMA पे तीन बार आपको देखने को मिलता है, तो उसकी स्ट्रेंथ और बढ़िया हो जाती है। देखिए इस तरीके से तीन बार आपको देखने को मिल सकता है 200 SMA पे। ये जो बेस बनता है ये और स्ट्रेंथ वाला बेस हो जाता है, ये 200 SMA का इस तरीके का बेस स्ट्रेंथ, तो स्ट्रेंथ आती रहती है। और फिर आप देखिए सीधे सीधे अगर मैं कहूंगा कि टारगेट, पहला टारगेट ये देखिए, और जब लास्ट टाइम पहली बार इस सिचुएशन पे था तो हम आपके लिए उस टाइम पे भी इसका वीडियो लेके आए थे क्लियरली। ये देखिए जय भारत मारुति, और ये आप देख सकते हो 194 का तब लेवल था, लेकिन फिर से डीप स्टॉप लॉस के साथ ये और नीचे आया इस बार, और यहाँ पे फिर और बेहतरीन रैली इसने आपको दी। तो ये छोटी छोटी चीजें जरूर हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। स्टॉक छोटे हो सकते हैं लेकिन लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट। इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि वीकेंड से अब मंथ एंड आ गया हमारे पास, इस बार आपके पास मंथ एंड के मंथ के 50 stocks उठाइए जो सबसे ज्यादा भागे हैं। और अगर आपको स्मॉल कैप कैटेगरी नहीं देखनी तो 1000 करोड़ से ऊपर के मार्केट कैपिटलाइजेशन देख लीजिए, ये जो बिल्कुल थोड़ा सा सही है। लेकिन वीकेंड भी है तो वीक वाले उठा लीजिए 50 स्टॉक, तो फ्राइडे डे एंड भी है पूरा का पूरा देखिए तो डे के 50 स्टॉक। तो इस बार आपके पास अगर मैं बेसिक एक्सरसाइज कहूँ तो 150 स्टॉक है, चार चार्ट्स हो गए तो 600 चार्ट आपके पास टोटल हो जाएंगे वीकेंड की एक्सरसाइज के लिए। लेकिन उनको देखना है, समझना है, प्राइस एक्शन, 200 SMA की साइकिल, RSI, MACD का बेसिक चीज, ये सारी चीजें देखोगे समझोगे तो बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा और जरूर एक्सरसाइज करें। अब मैंने आपको कहा 150 स्टॉक, लेकिन आपको 150 तक सीमित नहीं रहना है। अब धीरे धीरे करके स्टार्टिंग में तो चलिए आपने कम कम के साथ स्टार्ट किया, लेकिन धीरे धीरे जब एक्सपीरियंस हो जाएगा तो बहुत जल्दी आप stocks को देखने लग जाओगे, समझने लग जाओगे। तो फिर आने वाले टाइम पे आप 150 से उसको 200 करिए, 200 से 250 करिए, 250 से 300 करिए। और मैं तो ये कहूँगा जब इस तरीके से तीनों चीज़ें साथ हो जा रही है ना, month end, weekend, day end, ये साथ है तो उसको 100-100 करके एटलीस्ट 300-400 तक तो पहुंचाइए इन स्टॉक को प्रैक्टिस करके। वो इनिशियल लेवल के लिए है कि आप 150 स्टॉक के साथ जाइए। तो इस हिसाब से जब आप देखोगे तो पूरे महीने में आपके पास कई हजार चार्ट्स आप देख पाओगे और ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, बहुत कम टाइम लगता है देखिए कि स्टॉक को देखने में। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.